या एक मी की इमेज पड़ी हुई है, वो कहां से आई? जब आप शीशे में देखते हो मैं ये हूं, तो वो इमेज है ना। तो जब ये बॉडी आपको समझ आ गया है कि this is all made up of the non self elements, कि this is made up of non me element, there is nothing me in this, तो इमेज भी नेगेट हो गई ना। अच्छा, अब आप क्या करोगे? अब आप छलांग मारोगे बहुत तगड़ी वाली। अच्छा सर, इसका मतलब बॉडी भी मैं नहीं हूं, माइंड भी मैं नहीं हूं, तो इसका मतलब मैं परेशान क्यों हो रहा हूं, मैं परेशान क्यों हो रही हूं? तो इसका मतलब तो मैं मस्त रहूंगा जब मैं जान जाऊंगा, सब कुछ वैसे ही रहेगा। क्या बदलता है? कुछ भी तो नहीं बदलता। एक साइंटिस्ट है, उसको पानी के बारे में पता है, एक है उसको नहीं पता है। क्या बदला? कुछ भी तो नहीं बदला। तो बॉडी के लेवल पे और माइंड के लेवल पे आप आराम से इंक्वायर करते हो। इंक्वायरी करने के लिए एक ऐसा माइंड चाहिए जो टिक करके एक जगह पर बैठ सके, या चीज़ों को एज इट इज देख सके, जो हर तरह के कॉन्सेप्ट से, आइडिया से फ्री हो और हर तरह के जो सर्वाइवल इंस्टिंक्ट्स हैं उससे फ्री हो, मतलब एक कंफर्टेबल पोजीशन में हो। फिर जब आप एक एक करके देखते हो तो चीजें क्लियर होने लग जाती हैं कि अच्छा दिस इज, ये थॉट है, ये रियलिटी है, ये थॉट है, ये रियलिटी है। थॉट मतलब इल्यूजन, इमेजिनेशन, कॉन्सेप्ट, आइडिया, कुछ भी बोलते रहो। तो आपको कॉन्सेप्ट और रियलिटी के बीच में फर्क आ जाता है। कॉन्सेप्ट क्रिएट किया जाता है, बनाया जाता है अलग-अलग चीजों को जोड़ करके। रियलिटी एज इट इज जैसी है वैसी होती है। तो जब आप बॉडी के लेवल पे और माइंड के लेवल पे इस सच को देख लेते हो that there is no separate me from this universe, तब एक दूसरा सवाल उठता है that is there something that is uniting all of us. आप मेमोरी के थ्रू ऑब्जर्व करते हो, with a word, with knowledge, with experience, उसके बेस पे आप ऑब्जर्व करते हो। Can you look at life without the observer, यानी without the baggage of knowledge, without the baggage of memory? और जब आप एज इट इज इस तरीके से चीजों को देखते हो तो जो भी कुछ होता है इस दुनिया में उसकी जो रियलिटी है वो धीरे-धीरे आपके सामने अनफोल्ड होने लग जाती है, अपने आप को आपके आगे प्रकट करती है। और जब ये समझ आ जाता है तो करने के लिए कुछ भी नहीं रह जाता है। इन अदर वर्ड्स, नहीं करने के लिए भी कुछ नहीं रह जाता है। क्योंकि द मोमेंट ऐसे करने के लिए कुछ नहीं रह जाता है, आप कहोगे अच्छा इसका मतलब आदमी बेकार हो जाएगा, वेला हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। अरे नहीं, जो जैसा था वैसा ही होता है और वैसा ही चलता रहता है।